हेलो फ्रेंट्स मेरा नहीं इमाद और आप देख रहे हैं इसमों टेक चनेल दोस्तों पस्टिममोंगो गिरामिल मैंग वीडियो में बहुत दिन से अपलोड नहीं कर पाया आप मेंसे बहुत सब्सक्राइब लोग मेरे को मैसेज कर रहे हैं मेरा वीडियो के नीचे कोमेंट क के लिए कि कुछ दिन से सुरा बूत बिजी था इसके लिए मैं बना पाया मैं कोसीच करूंगा आप लोगो के लिए अब से हमेसा रेगूलर वीडिय 훨씬 लाने के लिए तो आज की ईस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने बाला हो का है वे определ chant पुरा एन तक देखना होगा मैं आप लोगों को पुड़ा इस्टेब बार इस्टेब डिटेल्स में बताऊंगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आई है तो पिलीज चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर रहना और साइट में जो बेल आइक होने उसको भी दावा देना त लोगिन करती आपके समने एक और निव पेज ओपने को आ जाएगा आपको यहाँ पर एमपिन नमबर इंटर करके लोगिन करना होगा पसिमंगो गिरामिन में का मुबाइल बैंकिंग में कैसे रेजिस्टेशन करना है इसके बार में मैं एक दो वीडियो अल्डेटी बना च करेंगे लोगिन पर किलिक करने के बाद आपके मुबाइल नमबर पार एक ओटीपी भीज़े जाएगा वो आटोमेटिक डिडेक्ट हो जाएगा और आप सक्सेस्फिली परसिमंगो गिरामिन में का मुबाइल अप्लिकेशन में लोगिन हो जाएगे इस अप्लिकेशन पर हो जाने के बाद यहां पर आपको छे ओप्सिन देखने को मिल जाएगा जैसे कि माई अकाउन बैंकिंग आएंप्स रिक्वेस्ट ट्रांजेक्शन हिस्टूरी और सेटिंग यहां पर जो जो ऑप्सिन है इसके बारे में मैं एक दो वीडियो अल्डेट्वी बना चुका सेटिंग पर किलिक करने के बाद यहां पर आपको तीन ओप्सिन देखने को मिल जाएगा मैनेज बैनिफिसरी रिसेट पीन्स और अपडेट इमेल आईडी आप सिंपल यहां पर मैनेज बैनिफिसरी इस ओप्सिन पर किलिक करेंगे मैनेज बैनिफिसरी पर किलिक करने के ब को एड़ करना चाहते है तो आप क्लिक करेंगे लिए या पर नीचे आड़ यह पर क्लिक करेंगे अपको सब से पहले हैं पर नेम लिखना होगा नेम और मुबाईल नमबोर और इमेल आइड़ी को यहां पर पर क्लिक करेंगे सेब करने के बाद आपके समने एक बार रिव्यू के लिए आ जाएगा आप यहां पर अच्छी तरह से देख लीजिए सब कुछ सही है या फिर गलत है उसके बाद आप सिंपने आपके समने एक और न्यू पेज ओपनों का जाएगा यहां पर आपको सबसे लें पहले सलेट करना होगा अगाय मंगोगरल बिद्ग को ऐड करना चाहते है तो आप यहां पर वीधिन और यहांख इस से पर किलिक करेंगे और आगर आपको यहां पर दूसरा बैंक का बैसिर को एड करना चाहते है तो आप हैकामेंOk उस account number को यहाँ पर इंट्र करेंगे, account number को एक बार इंट्र करने के बाद आप यहाँ से दुबारा एक बार confirm कर लेंगे, account number को, account number को इंट्र करने के बाद आप यहाँ से account type को select करेंगे, आप यहाँ पर जो भी account number को इंट्र किया है, वो saving account है, या फिर current account है, या फिर loan account है, सेविंग अबसके बाद धर जो भी बैंक निरटकर एकाउंड रेंगे अगर अगर आपकों इससा कोड Director अबर को नहीं पुर तो आप या पर बैंक का नेम और सिटी एंटेराब करके हम नहीं चाहते हैं तो जीद जैसिके पदimana पर सार्च करके अप लुखों को यूब का दिखा दीता हूँ सबसे पहले आप यहाँ पर बैंक का नेम लिखेंगे आप कोन सा बैंक का लाइन्ट करना चाहते हैं जैसे कि माँ magistCan.. इंडिया है का बैंडीया का लिख देंगे बैंक का नेम लिखने के बाद आप यहां पर ब्रांच का नेम लिख डेंगे लिए होरा को लिख देंगे एक और तरीक से यहां पर देख सकते हैं रहुत कपस्राइब कुछ तरीक से भिल्च बोटेंगे उसके बाद यहां से done पर क्लिक करेंगे done करती है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर IFC code यहां पर आगया है उसके बाद आप सिंपर यहां पर save पर क्लिक करेंगे save पर क्लिक करने के बाद आपके समने एक बार review के लिए आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं, Select 10Sphere Type यहाँ पर आप देख सकते हैं, Other Bank Account, आप इस तरीके से 10Sphere कर सकते हैं, NEFT, RTGS, IMPS और P2A, आप इस चारो तरीके से 10Sphere कर सकते हैं, उसके बाद Account Number, Account Type और IFSC Code आपके समने दिख जाएगा, आप Simply यहाँ पर Confirm पर क्लिक करेंगे, Confirm पर क्लिक करते हैं, आप जो भी Beneficiary को एड़ करेंगे, उस Beneficiary का Name आपके समने कुछ इस तरीके से यहाँ पर सो हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस Beneficiary को मैं अब यह भी एड़ किया है, इसलिए यहाँ पर Pending सो कर रहे हैं, और उपर में जो Beneficiary हैं, यहाँ प तरीके से अगर आप कोई दूसरे Beneficiary को एड़ करना चाहते हैं, तो आप से यहाँ पर Add Beneficiary इस पर क्लिक करेंगे, Add Beneficiary पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले निक नेम, फुल नेम, मूबाइल नमबर और इमेल आइड़ को इंटरा करके, आप यहाँ पर Save पर क्लिक करके, Add करने के बाद, आपको 24 hours तक वेड़ करना होगा, उसके बाद आपको Beneficiary Activate कर देया जाएगा, Beneficiary को Activate करने के बाद, चलिए मैं आप लोगों को दिखा दीता हूँ, आप Money Transfer कैसे करेंगे, Beneficiary Successfully Activate हो जाने के बाद, आगर आप उसको Money Transfer करना चाहते हैं, तो आप सिंपिन आपको यहाँ पर Select Beneficiary को Select करना होगा, आप कौन सा Beneficiary को Money Transfer करना चाहते हैं, तो जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा, मेरा एकाउन में सिर्फ एकी Beneficiary Add है, तो इसलिए यहाँ पर 100 कर आए, आप सिंपिन अपने हिसाब से Beneficiary को Select करेंगे, आप कौन सा Beneficiary को Money Transfer करना चाहत तो चलिए मैं यहाँ पर Example के लिए इसको Select कर लेता हूँ, अपने सबसे Beneficiary को Select करने के बाद Beneficiary का जो Account Number हो आपके समने सो हो जाएगा, IFSC Code यहाँ पर सो हो जाएगा, आपको यहाँ पर Simply Amount को इंटर करना होगा, आप कितना रुपे सेंट करना चाहते, तो चलिए मैं आप पर Example के लिए 100 रुपे कर लेता हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पर Remark पर कुछ भी लिखना है, आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, तो चलिए मैं आप यहाँ पर Example के लिए Pay लिख देता हूँ, सब कुछ अपनी सबसे फिल करने के बाद आप यहाँ पर 10S4 पर कि चलिख करेंगे, पर जो सब्सक्राइब करने के बाद, अरुन हैं पर कुछ धर करना हो गाँगा, इसा, अगर आप यहाँ पर आदरो टैनरेसिंग करने नहीं, तो आस पर किलिख करने के बाद यहाँ से अरे इसा ब्लिख से बैनीयृपिसर को सेलेट करना चाथे हैं, इसी पर कर सकते हैं तो बास दूस्तों इस वीडियो में इतना ही आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो चलिए हमें इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं आई होप दूस्तों वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे आप बिल्कुल आसानी से कैसे पस्तिमोंगों गिरामिर में का मुबाइल एप्लिकेशन में कोई भी बेनिफिसर को एड करेंगे अगर आपको वीडियो आच्छा रगा तो कि लाइक करना और आपने फैमेली के सकते हैं इसी तरह से और धी नया नया वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलता हूं आप से आगले ऐसी किसी वीडियो में तब तक के लिए टेक क्या माँ कम वीडियो में तर आप को वीडियो कि से घ्सक्राइब कौ हूं थे ऊनी सब्सक्तित हूं। I don't wanna waste what's left